तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे 2012 मूवी नहीं नहीं Moonfall मूवी के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास रखी गई है और जैसा इसका नेम है आप इससे समझ ही गए होंगे कि इस मूवी के अंदर आपको क्या देखने वाला है। चंदा मामा अपने ऑर्बिट से खिसक जाते हैं, मतलब सिंपल सरल भाषा में बात करूं तो चंदा मामा धरती से टकराने वाले हैं। तो ये वाला काफी एक इंटरेस्टिंग चीज मुझे लगी कि हाँ भैया चंदा मामा जब अपनी ऑर्बिट से खिसकेंगे तो क्या क्या असर पड़ेगा और कैसे धरती से टकराएंगे और वहां पर कैसे तबाही तबाही हो जाएगी। मतलब मैं तबाही देखना नहीं चाह रहा था, मतलब दिखा रहे हैं, देखना चाहता जो भी है। अब देखो काफी सारे सोचेंगे कि यार मूवी के लास्ट में एक हैप्पी एंडिंग तो हमें देखने को मिल ही जाएगी, क्योंकि यार कोई ना कोई तो आ ही जाएगा धरती को बचाने। ऐसा मैंने भी सोचा था, मुझे लगा कि यार एट लास्ट लास्ट के अंदर हमें देखने को मिलेगा कि हाँ यार इस इंसान ने या फिर इन टीम ने कोई कुछ भी लोग मिलके उन्होंने धरती को बचा लिया। लेकिन जैसे ट्विस्ट या सस्पेंस या क्लाइमेक्स जो हमारे सामने आता है भाई वो अलग ही लेवल का होता है, वो तो बिल्कुल सोचा ही नहीं होता है। होता ना कि हम कई कई मूवी में थोड़ा बहुत प्रेडिक्शन या फिर ऐसे तुक्का मार लेते हैं कि यार आखिर इसके अंदर ये हो जाएगा और हमें ये देखने को मिल जाएगा। इसमें तो आपने वो सोचा ही नहीं हुआ होता, आप कहीं पर भी दूर दूर तक वो कल्पना ही नहीं करते जैसा इसके अंदर देखने को मिलता है। चंदा मामा का जैसे एक राज इसके अंदर खोला जाता है, मैं नहीं बताने वाला, टेंशन ना लो, वो बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा। स्टार्टिंग में वैसे मूवी जो है वो 2012 वाली जो मूवी आई थी 2012 की, जिसमें दुनिया खत्म हो जाती है, ऐसी एक मनगढ़ंत कहानी रची गई थी, वैसा ही एक फीलिंग आती है आप लोगों को, जैसे चंदा मामा का अपने ऑर्बिट से खिसक जाना, फिर उसका अर्थ के ऊपर जैसे प्रभाव पड़ता है ग्रेविटी का या फिर समुद्र की लहरों का ऊपर उठना, तो ये देखने में बहुत मजा आता है। और ये जो सीन जो इसमें देखते हैं ना इंटरेस्टिंग से, फिर एक चंदा मामा का जो सस्पेंस है वो बहुत बढ़िया, एक इंसानी सभ्यता से जैसे इसमें कनेक्ट किया गया है। मतलब मन तो कर रहा है बताने का, बट टेंशन नहीं लेने का, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि यार मुझ पे बहुत ज्यादा इल्जाम, हर वीडियो में कहता हूं कि मेरे पर बहुत इल्जाम लगते रहे। क्या मूवी पे आते हैं। देखो VFX के मामले में मूवी आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आएगी। एक जो छोटा सा सीन है वो थोड़ा सा मुझे खटका VFX के मामले में, क्या जब आप मूवी देखोगे तब समझ जाओगे। बाकी मूवी के अंदर क्लाइमेक्स काफी अच्छी है और जैसे इसके अंदर एक सस्पेंस ट्विस्ट और काफी एक इंटरेस्टिंग सीन इसके अंदर रखे गए हैं। फॉर एग्जांपल जैसे समुद्र की लहरों का ऊपर उठना, जब चंदा मतलब मून जो है वो धरती के नजदीक आता है तो ग्रेविटी का जैसे प्रभाव पड़ता है, तो उससे क्या क्या अर्थ के ऊपर प्रभाव पड़ने वाले हैं, तो वो हमें जब देखने को मिलता है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। फिर ग्रेविटी का जैसे मतलब जो चांद है वो अपनी तरफ, मून जो है वो अपनी तरफ चीजों को खींचता है, तो ये वाली चीज आप देखोगे ना तो बहुत एक मजा आने वाली चीज है। तो इस बिहाफ से तो मूवी काफी अच्छी है, इंटरेस्टिंग है और कुछ सस्पेंस भी है, सो कुछ क्या काफी बढ़िया सस्पेंस रखा गया। लेकिन बावजूद इनके मूवी में हम एक कनेक्टिविटी जो है वो कम महसूस करते हैं। मतलब कहीं कहीं हमें लगता है कि यार ये मूवी थोड़ी सी लेंथी हो रही है। हाँ बेशक इसके मेकर्स ने दिखाने की बहुत कोशिश की है, काफी बढ़िया बढ़िया सीन है, लेकिन फिर भी एक कनेक्टिविटी मूवी से नहीं हो पाती, एक खालीपन दिल में रह जाता है। तो वो शायद वो एक डिस्ट्रक्टिव था इसके अंदर कि भाई सारी चीजें तबाही हो रही हैं, शायद इस करके मूवी से कनेक्टिविटी नहीं बन पा रही। आ, मुझे नहीं पता, बट थोड़ा बहुत मुझे ऐसा फील हुआ कि यार थोड़ा बहुत इसमें कनेक्टिविटी होनी चाहिए थी, इमोशनल एंगल भी होना चाहिए था, इमोशनल एंगल इसके अंदर नहीं होता, तो थोड़ा बहुत इसमें फीकापन सा है मुझे लगता है। बाकी हिंदी डबिंग की बात करूं तो हिंदी डबिंग काफ़ी डिसेंट की गई है, आपको बहुत ज़्यादा वो पसंद भी आएगी, सुनने में काफ़ी अच्छे लगेंगे, स्टोरी भी आपको काफ़ी अच्छी लगेगी, क्लाइमेक्स भी काफ़ी बढ़िया है इसका, VFX भी अच्छे हैं, बस थोड़ा बहुत कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है, आप इससे थोड़ा सा जुड़ाव कम महसूस करेंगे। बाकी मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर नहीं देखी है तो जाकर देखो यार, काफी बढ़िया मूवी मुझे लगी, आपको भी लगेगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।